सो स्टूडेंट्स लास्ट वीडियो में आपने तीन चीज़ सीखा था। दो पॉलिनोमियल्स को ऐड कैसे करते हैं, सब्ट्रैक्ट कैसे करते हैं, उनको मल्टीप्लाई कैसे करते हैं। अब इस क्वेश्चन में हम सीखेंगे कि उसको डिवाइड कैसे करते हैं। डिवाइड फ़र्स्ट पॉलिनोमियल मतलब इसको बाय सेकेंड इसको इससे डिवाइड करना है एंड राइट ये आपने फोर्थ स्टैंडर्ड्स में देखा रहेगा dividend is equal to divisor multiply by quotient plus remainder कुछ याद आ रहा है? अगर नहीं याद आ रहा तो कोई बात नहीं, अभी मैं आपको थोड़ी देर में याद दिला दूँगा। पहले मैं इसको ठीक करूँगा। आप देख सकते हो ये इंडेक्स फॉर्म में नहीं है मतलब एक्स क्यूब है। इसके बाद क्या आना चाहिए था? एक्स स्क्वायर फिर आना चाहिए था एक्स फिर नंबर आना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे डायरेक्ट दिया है। तो इसको मैं इंडेक्स फॉर्म में लिखूँगा पहले। इंडेक्स फॉर्म क्या है? एक्स क्यूब इसके बाद एक्स स्क्वायर होना चाहिए था, है? नहीं है, इसलिए क्या लिखेंगे? Plus zero x square. X square के बाद क्या होना चाहिए था? एक्स है? नहीं है, प्लस ज़ीरो एक्स। एक्स के बाद क्या आना चाहिए? नंबर है, yes, minus sixty four. So आप देख सकते हो x cube, x square, x number, x मतलब x is to one, so three two one number, ठीक है। अब इसको डिवाइड करते हैं। स्टूडेंट्स ध्यान से देखना, ये थोड़ा सा आपको अटेंशन देना पड़ेगा। सो ये आपका डिवाइजर जो बाहर गया, अब इसके बदले मैं क्या लिखूँगा? ये लिखूँगा आपका जो इंडेक्स फॉर्म है उसको, ठीक है। इसको कहते हैं डिविडेंड, इसको कहते हैं डिवाइजर, ठीक है। डिविडेंड, डिवाइजर, जो ऊपर आएगा आएगा क्वोशेंट और जो लास्ट में बचेगा वो होगा रिमाइंडर। स्टूडेंट ध्यान से देखना, इसमें दो लोग हैं, एक्स और माइनस फोर। इसको देखो, एक्स को मैं एक्स को क्या चीज से मल्टीप्लाई करूँगा जो मुझे एक्स क्यूब देगा? आई रिपीट, एक्स को मैं क्या चीज से मल्टीप्लाई करूँगा जो मुझे एक्स क्यूब देगा? एक्स स्क्वायर, है ना, क्योंकि x multiply by x square कितना होता है? X cube. So x into x square कितना हो गया? एक्स क्यूब। अब क्योंकि मैंने एक्स को एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई किया है तो मेरा माइनस फोर भी इससे मल्टीप्लाई होगा। Minus four multiply by x square कितना होगा? Minus four x square. So x square कहाँ पे? यहाँ पे, यहाँ पे। तो इसके नीचे मैं क्या लिखूँगा? Minus four x square. Minus four x square कैसे आया? Four into, sorry, minus four into x square किया, इंटू मतलब मल्टीप्लाई, तो इतना आया। एक्स स्क्वायर नीचे एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब स्टूडेंट्स ये एक चीज ध्यान देना, यहाँ पे मैं बड़ा साइन खींच रहा हूँ, इधर जगह छोड़ा, क्यों? साइन चेंज करना है। यहाँ पे प्लस साइन है, कुछ भी नहीं मतलब प्लस है, तो क्या हो जाएगा वो माइनस, यहाँ पे माइनस है, क्या हो जाएगा प्लस। साइन हमेशा चेंज करना होता है, ठीक है। So x cube minus x cube cancel out हो गया, ठीक है। अब ये साइन को मत देखना, ये नंबर का ये साइन है, ये नंबर का ये साइन है। प्लस प्लस क्या होता है? प्लस। तो क्या करेंगे? Addition. Zero plus four four, x square x square x square. दोनों नंबर में से बड़ा कौन है? फोर। उसका साइन क्या है? प्लस। इसलिए यहाँ भी क्या लिखेंगे? प्लस। नहीं दिखाओगे तो भी चलेगा, ठीक है। सो इसको भी ये लो को दोनों को नीचे ले लो, plus zero x square, sorry plus zero x minus sixty four, दोनों को नीचे ले लिया, ठीक है। समझ में आ गया? जीरो एक्स है। अगेन एक्स को देखो और इसको देखो, मैं एक्स को किस चीज से मल्टीप्लाई करूंगा जो मुझे फोर एक्स स्क्वायर देगा। I repeat, मैं एक्स को क्या चीज से मल्टीप्लाई करूंगा जो मुझे फोर एक्स स्क्वायर देगा? फोर एक्स, यस और नो? क्योंकि फोर इंटू वन, यहाँ पे कुछ भी नंबर नहीं है, फोर वन जा four, x multiply by x कितना होता है? एक्स स्क्वायर। समझ में आ गया? तो जब मैं एक्स को फोर एक्स से मल्टीप्लाई करूंगा तो मुझे फोर एक्स स्क्वायर देगा। So x multiply by four x कितना होता है? फोर एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब क्योंकि मैंने एक्स को इससे, इसके, इससे मल्टीप्लाई किया तो मेरा माइनस फोर भी इससे मल्टीप्लाई होगा। Minus four multiply by four x, minus plus minus four four जा सिक्सटीन और एक्स तो था ही, मतलब minus four multiply by four x, minus plus minus four four जा सिक्सटीन और दोनों में एक्स था तो एक्स भी लिख दिया और एक्स के नीचे एक्स आता है। अगेन बड़ा सा लाइन खींचो, फोर एक्स के सामने, सॉरी फोर एक्स स्क्वायर के सामने प्लस है तो ये हो जाएगा माइनस, माइनस सिक्सटीन के सामने नीचे क्या हो जाएगा? प्लस, ठीक है। Four x square minus four x square cancel out हो गया। इसका क्या साइन है? प्लस। इसका क्या साइन है? Plus. So plus plus is plus, zero plus sixteen sixteen, x x x. समझ में आ गया? समझ में आ गया? और ये, और दोनों में साइन किसका आएगा? ये दोनों में बड़ा नंबर कौन है? सिक्सटीन। सिक्सटीन का क्या साइन है? प्लस। गलती से भी माइनस मत लिखना, सर्कल किया है ना मैंने, उसको देखने का। प्लस साइन है तो यहाँ भी क्या आएगा? प्लस, क्योंकि जीरो सिक्सटीन में सिक्सटीन बड़ा है इसलिए सिक्सटीन का नंबर साइन क्या है? प्लस, इसलिए यहाँ भी क्या आएगा? प्लस। माइनस सिक्सटी फोर बचा है, उसको मैंने नीचे ले लिया। बस हम लोग ऑलमोस्ट पहुंच गए। अब एक्स को अगेन क्या नंबर से मल्टीप्लाई करूंगा जो मुझे सिक्सटीन एक्स देगा? एक्स को मैं किससे मल्टीप्लाई करूंगा जो मुझे सिक्सटीन एक्स देगा? सिक्सटीन, क्योंकि एक्स मल्टीप्लाई बाई सिक्सटीन कितना होता है? सिक्सटीन एक्स, ठीक है। लेकिन क्योंकि मैंने x को सिक्सटीन से मल्टीप्लाई किया, वैसे ही माइनस फोर को भी तो सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा।
Minus plus minus four sixteen jar, या ऐसा कहो sixteen four jar sixty four. समझ में आ गया students? Minus four multiply by plus sixteen gives you minus sixty four. कैसे? Minus plus minus sixteen four jar sixty four. Again sign change करना है, सिक्सटीन के सामने प्लस है तो क्या हो जाएगा? माइनस, माइनस सिक्सटी फोर क्या हो जाएगा? Plus. Sixteen x minus sixteen x zero. यहाँ पे सिक्सटी फोर का साइन क्या है? माइनस। यहाँ पे सिक्सटी फोर का साइन क्या है? प्लस। माइनस प्लस माइनस, मतलब माइनस करेंगे। Sixty four minus sixty four कितना होता है? जीरो। सो आपका आंसर खत्म। सो आपको क्या बोला था टीचर ने, I mean to say text book ने, dividend equal to divisor multiply by quotient plus remainder. वो क्वेश्चन में से देख देख के लिख देने का इधर, dividend equal to divisor multiply by quotient plus remainder. ठीक है, एकदम आसान है। डिविडेंड क्या है आपका ये, लेकिन ये डिविडेंड, ये डिविडेंड था क्या? ये डिविडेंड था कि ये मेन वाला क्वेश्चन था? चलो कोई बात नहीं, ये डिविडेंड दिख रहा है ना आपको, ये डिविडेंड दिख रहा है ना, उसी को लिख दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई आपका कुछ रॉन्ग नहीं कर सकता। जो डिविडेंड था ना, डिविडेंड वही लिख दिया। इक्वल टू डिवाइजर कितना है? एक्स माइनस फोर। क्वोशेंट कितना है? क्वोशेंट, क्वेश्चन नहीं है, क्वोशेंट ऊपर वाला x square plus four x plus sixteen plus remainder, remainder कितना है? जीरो। ये आपका पूरा आंसर है। हाँ, ये आपका पूरा आंसर है। सो मतलब जब मैं डिवाइजर को क्वोशेंट के साथ मल्टीप्लाई करूंगा और उसको जब रिमाइंडर के साथ प्लस करता हूं तो मुझे क्या मिलेगा? डिविडेंड। ये सिर्फ समझने के लिए कह रहा हूं, ये आपको, अ, सिर्फ समझने के लिए, आपके नॉलेज के लिए। ये फॉर्मूले का मतलब क्या है? जब डिवाइजर और क्वोशेंट को मल्टीप्लाई करूंगा और फिर जब मैं रिमाइंडर उसको ऐड करूंगा, इसको रिमाइंडर जब प्लस कर दूंगा, मतलब जो जीरो आया है, तो मुझे आंसर क्या मिलेगा? मेरा डिविडेंड। इसको कहते हैं dividend equal to divisor multiply by quotient plus remainder. ये बस एक बार आपने सॉल्व कर लिया, ये फॉर्मूला लिख देने का, बस देख देख के डाल देने का, ये डिविडेंड, ये डिवाइजर, ये क्वोशेंट, ये रिमाइंडर। ठीक है, सेकेंड वन आप खुद से करोगे, नहीं समझ में आया उसमें कुछ तो मुझे बोल देना। ठीक है, सो दैट्स इट। ये practice set 3.2 अच्छे से प्रैक्टिस करना, प्रैक्टिस करेंगे तभी अच्छे से दिमाग में आपके बैठ जाएगा। ठीक है, नहीं तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए कह रहा हूँ प्रैक्टिस करो। कुछ डाउट्स है तो प्लीज़ पूछना। Thank you so much.